कुछी दिन पहले धशेरा वीता हैं, लेकिन राम, रावन, हनुवान का युद्ध चलेगा चुनाव में, जी हाँ, राम के मुद्धे पे भाजपा, जैस्री राम का नारा लगा के चुनावी मैदान में हैं, राम मंदिर निर्मान की बात कह रही है, कॉंग्रेस इसी नारे को जैसिया राम कहके मैदान में हैं, लेकिन इस बार हनुवान और रावन साथ मिलके युद्ध लडएंगे, राम ही का नाम लेके दोनों पार्टियां, अलग-अलग नावों पे सवार हो रही है, बीजेपी कांग्रेस, हनुवान और रावन एक साथ कैसे होंगे, जी हाँ, हन जाती एक बहुत बड़ा फेक्टर है, जाती है कि जाती नहीं, राजस्तान में 34 सीटें SC के लिए रिजर्व हैं, बड़ा एक वोट प्रतीशत है, RLP पार्टी यानि कि राष्ट्रिय लोगतांतरिक पार्टी जिसके दो तिहाई विधायक यानि कि तीन में से दो विधायक जो है वो दलित वर्ग से आते हैं, SC की सीटों पे जीतते हैं, अपन 2018 के चुनाव का अगर विशलेशन करें, RLP जो है हनुवान बेनिवाल की पार्टी यहाँ कुल मिलाके 57-58 सीटों पे चुनाव लड़ती हैं, सीरियस आठ नो जगे चुनाव था, इस बार हनुवान बेनि जो राश्टेश्तर की पार्टियां चुनाव लड़ रही हैं, उसमें कम्निष्ट पार्टी हैं, उसमें कॉंग्रेस हैं, बीजेपी है, बसपा है, आमादिम पार्टी हैं, ये पार्टियां NPPP भी हो सकती है, जो संगमा की पार्टी है, तो इन पार्टियों के लिए एक समाज, यानि कि जाट समाज के लिए RLP ने पूरा एक मेकनिजम तियार किया गया था, जहां जाट कद्दावर विधायक लड़ रहे थे, उसमें कुछ ही सीटे हैं, 5-6 सीटे होंगी मुश्कल से, जसमें मुखेश बाकर के सामने प्रत्याशी था, जिसमें बुर्ड उतारा गया हरीश चौधरी के सामने, हरीश चौधरी कॉंग्रेस के मारवाड के एक अधावर नेता है, और उनके सामने चुनाओ लड़ रहे थे कहलाश चौधरी, कहलाश चौधरी और हनुमान बेनिवाल के अच्छी दोस्ती हैं, कई सम्मिक्रणों के चलते, वहां पे ए उधारनों को छोड़ के, हनुमान बेनिवाल वसंद्रा राजे को लेके लगातार हमलावर रहे हैं, लेकिन उन्होंने परत्याशी नहीं उतारा, अशोग गैलोत खेमे के टॉप 20 नेताओं के खिलाब उन्होंने केंड़ेट नहीं उतारा, और वसंद्रा राजे खेमे के त देखने वाली बात होगी, हनुमान जोगे राम ही के आदेशों पर रामायन में चलते रहें, अब अपने अंदाज, अपने तेवर और अपने ही एक उत्साह के साथ बढ़ रहें, अपनी उनकी टीम है, एक फैन फॉलोविंग है, और सबसे बड़ी बात एक अनुठी राज चावित करेगी, क्या हनुमान बेनिवाल बीजे पी के टॉप नेताओं के खिलाफ के एंडेट उतारेंगे जैसा उन्होंने पिछली बार नहीं किया, यह बड़ा सवाल है, क्या हनुमान बेनिवाल के जो कदम हैं, वो सधे हुए हैं, या साधे हुए हैं, सबसे बड़ा यहां उपजता है क्योंकि सो सीटों पे जहां चुनाव लडने की बात है तो बाकी सो सीटों पे क्यों नहीं लड़ रहे हैं एक बड़ा प्रशन है बस्पा क्या करेगी जबकि बस्पा 1990 से राजस्थान में चुनाव लड़ रही है और आज तक एक भी दलित विधायक बस्प रूपाराम धंदेव विदायक है उसी सीट पे विचार चल रहा है मानवेंदर सिंग शिव को उतारा जाए डिमांड है यह करने की सालेह मुहम्मद की पोकरण विदायक की जो की अलपसंख्यक मामलों के मंत्री है जसलमेर जिले में खासा फोल्ड रखते हैं गाजी फकिर क बेटे हैं जिला प्रमुख रह चुके हैं पहले भी विदायक रहे हैं उनका कहना है कि अगर मानवेंदर सिंग को जसलमेर से टिकट नहीं दिया गया तो मैं चुनाव नहीं लड़ूँगा अब हरी शौदरी अडेवे हैं कि आप रूपाराम धंदेव का टिकट नहीं काट हैं रूपाराम धंदेव को अलग जगह शिफ्ट करने की बात चल रही है लेकिन क्या रूपाराम चोहटन जाएंगे क्या रूपाराम रेवदर जाएंगे क्या रूपाराम जालोर जाएंगे क्या रूपाराम कहीं और जाएंगे जाएं तो क्यों जाएं सबसे बड़ा सव हरी शौदरी इसी सवाल को लेके खड़े हैं मानवेंदर सिंग का क्या रुख रहेगा जैसल मेर से उन्होंने पार्टी के आलाकमान के कहने पे तैयारी भी शुरू कर दी थी लेकिन अगर जैसल मेर से बीजेपी किसे टिगट देती हैं वहाँ एक रेटायर्ड अतिरिक पुल बाटी जो आए हैं उनको शिव की जगए यहां दिया जाए तमाम तरह के समीकरण बीजेपी में और बीजेपी क्या करेगी यह लिस्ट बताएगी और उनके आलाकमान बताएंगे लेकिन हम लोटते हैं हनुमान बेनिवाल पे हनुमान बेनिवाल जो की पूरे नागोर में और मारवाड में अधिकारिक रूप से उनका प्रतिने जित्व दिखता है, लेकिन आपको भूलना नहीं चाहिए, जो गंगानगर और बिकानेर जिले हैं, जो इंद्रा गांदी नहर से सिंचित होते हैं, उनके किसानों के लिए हनुआन बेनिवाल ने पिछले आठ महीने में आम आदमे पार्टी की सरकार जो है पंजाब में, उसके साथ मिलके जिस तरह से काम किया है, जिस तरह से टीम उता रही हैं अनुआन बेनिवाल ने, रेमत राम विपामार जो पूर विधायक रहे हैं, उनको कोलायत से उता रहा है, किस के सामने भमर सिंग भाटी के सामने, बीजेपे से कौन होंगे, शायद देवी सिंग भाटी, अब यह जो समिकरन अनुआन बेनिवाल चुन रहे हैं, राजपूत वर्सेज राजपूत लड़ रहे हैं, आप एक बीच में जो है तीसरा एंगल दीजी आप, क्या जाट वर्सेज जाट जहां लड़ेंगे वह अन 29 को, यानि कि कल वो एक बड़ी सभा करने वाले हैं, इस सभा में क्या मेसेज जाएगा, हालां कि हनुमान बेनिवाल के राइवल या उनके खिलाफ ही एक जनस्वाबिमान मंच नाम का एक संगठन है, वो भी एक सभा कर रहा है कल अजमेर में, कायड में, तो देखना होगा दोनों ही सभाओं पे नजर बनाने होगी, हनुमान बेनिवाल की पिछली जो सभा थी, छात्र अधिकार रैली, वो ज़्यादा सफल नजर नहीं आई, हालां कि जो मेसेज उनने देना था, वो दे चुके वो, लेकिन चंदरशेखर रावन का अपना एक क्रेज है, दलित वर firmly inRe, तो उसका विरोध होना चाहिए, और अगर वो गलत थे, तो उसपे बात होनी चाहिए, हनवान बेनिवाल की दो दिन पहले लाइन थी, कि अगर कोई गलत है, तो उसे माफी मांगनी चाहिए, और सही है, तो फिर सही साबित करना चाहिए, तो मत्की का क्या हुआ, इस प रखने के लिए होता है लेकिन ऐसा वहाँ पे माहोल एक अलग तरह का बिगड गया है वहाँ भी बीजेपी में दो फाड हो रही है, कॉंग्रेस में अलग अलगी फाड हो रही है, विचारदारा के नाम पे लेकिन पुलिस की जांच में यह आया कि मटकी जैसी कोई चीज नहीं थी खेर लोटते हैं रावन और हनुमान के पैक्ट पे, रावन का और हनुमान का जो पैक्ट होआ है, चायद जो रामायन में भी नहीं हो पाया, वो आज कल की जो और राजनतिक विशलेशनों से आप लगातार रूबरू होते रहें, इसके लिए आप Think360 को सब्सक्राइब जरूर करें